So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, काफ़ी दिन हो गए जब मैंने लास्ट वीडियो डाली थी, ऑलमोस्ट टू वीक से ज़्यादा हो गए। सो उसके लिए सॉरी गाइस, क्योंकि मेरी थोड़ी हेल्थ ख़राब थी, उस वजह से वीडियो नहीं डाल पाया। सो गाइस, आज आपके लिए लेकर आया हूँ new video Yamaha F Z version V three का। सो आज की कंप्लीट वीडियो इस बाइक के ऊपर होने वाली है, साथ में प्राइस, माइलेज, फ्यूचर इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। सो इस बाइक में आपको क्या क्या चीज़ें अच्छी देखने को मिलती हैं, साथ में कंपनी को क्या क्या चीज़ें और अच्छी देनी चाहिए थी, सो वीडियो में आपको बताया जाएगा। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, और जिन्होंने भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ यार अपने भाई को थोड़ा सपोर्ट भी कर दिया करो, और पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, इन फ्यूचर जब भी वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो गाइस चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस, अगर ये मेरे सिनेमेटिक शॉट आपको अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को शेयर जरूर कर देना और सब्सक्राइब भी कर लेना। सबसे पहले ये बाइक आपको देखने को मिलती है, ये स्पोर्ट्स नेकेड कैटेगरी में आपको बाइक देखने को मिलती है, और यामाहा ने जो इसका लुक और डिज़ाइन दिया है काफ़ी ज़्यादा हैवी और मस्कुलर दिया है। और साथ में जो इसका वाइड सेक्शन टायर है गाइस, रियर का जो वाइट देखने को मिलता है, उससे मुझे पर्सनली और काफ़ी लोगों को ये बाइक पसंद आती है, क्योंकि इसका जो वाइट सेक्शन टायर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और साथ में हैवी मशीन लगती है। डिज़ाइन इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। ग्राफिक के बारे में बात करें, इसमें आपको ग्राफिक देखने को मिलते हैं। जो डार्क नाइट एडिशन अभी आया, इसमें आपको एफ जेड ऐसा आपको थ्री डी में देखने को मिल जाता है। नीचे आपको स्टिकरिंग में वर्जन वी थ्री देखने को मिल जाता है। साथ में टैंक पे आपको यामा का लोगो देखने को मिल जाता है। वहीं सामने आपको क्रोम में फिनिशिंग देखने को मिल जाती है। सो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है बाइक, फिनिश एंड जो फिनिशिंग है वो अच्छी है, लेकिन टैंक के ऊपर थोड़ी और फिनिशिंग बेटर हो सकती थी। हालांकि जो ग्राफिक है वो आपको नॉर्मल में ही देखने को मिलते हैं, टैंक पे आपको ज़्यादा कुछ ग्राफिक नहीं देखने को मिलते और रियर में भी आपको ज़्यादा कुछ ग्राफिक नहीं देखने को मिलते। सो ग्राफिक के मामले में बाइक ठीक है, अच्छी है, लेकिन ग्राफिक और थ्री डी में ग्लोसी में इंप्रूवमेंट हो सकते थे अपाचे आर टी आर जैसे ही। कलर के बारे में बात करें, इसमें आपको कलर काफ़ी देखने को मिल जाते हैं, जैसे metallic black, metallic blue, grey, metallic के साथ रेड डार्क नाइट विंटेज, साथ में रेड में भी विंटेज आपको देखने को मिल जाता है, ग्रीन में भी आपको थोड़ा मैट में देखने को मिल जाती है बाइक में आपको जो ग्राफिक है आपको टैंक पे और नीचे। सो ग्राफिक के मामले में बाइक है और कलर में भी कहीं आपको देखने को मिल जाते हैं इसमें ऑप्शन, और वेरिएंट भी आपको बाइक में कहीं देखने को मिल जाते हैं, जैसे standard variant, dark knight, vintage edition. Pricing के बारे में ही बात कर लेते हैं, जो इसका स्टैंडर्ड वेरिएंट का प्राइस है एक लाख चार हज़ार है, डार्क नाइट का एक लाख आठ हज़ार, विंटेज का एक लाख दस। ये ऑन रोड बाइक आपको एक लाख बीस हज़ार के लगभग पड़ जाती है गाइस।
इंजन इसमें आपको 149 सीसी का air cooled four stroke S O H C engine देखने को मिल जाता है। टू वेव के साथ single cylinder fuel injection engine आपको देखने को मिल जाता है। पावर आपको 12.4 पी एक्स की पावर देखने को मिल जाती है। साथ में 13.3 एन एम का टॉर्क देखने को मिल जाता है। सो पावर बाइक में थोड़ी और देनी चाहिए थी इस इंजन के हिसाब से गाइस, क्योंकि थोड़ा और इम्प्रूवमेंट हो सकता था। अगर थोड़ी सी और ज़्यादा होती तो बेटर होता, क्योंकि डेढ़ सौ सीसी में गाइस बाइक आती है। सो पावर के मामले में थोड़ी यामाहा को सोचना चाहिए था, थोड़ी पावर और बेटर हो सकती थी। फाइव स्पीड गियर बॉक्स आपको देखने को मिल जाते हैं। टॉप स्पीड आपको वन टेन प्लस देखने को मिल जाती है। हालांकि जो सेवेंटी से एट्टी के बाद इसमें बाइक में आपको वाइब्रेशन सीट के पास, टैंक के पास आपको देखने को मिल जाती है। सो ऐसा नहीं होना चाहिए था, क्योंकि ये डेढ़ सौ सीसी बाइक है, थोड़ा और मैंने कहा ना पावर की थोड़ी इंप्रूवमेंट हो सकती थी। Single channel A B S with dual disc के साथ बाइक आती है गाइस। सो ब्रेकिंग के मामले में नो डाउट बाइक अच्छी है। पेट्रोल टैंक के बारे में बात करें और यहीं से बाइक है जो काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर लगती है, क्योंकि इसका टैंक है कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा हैवी दिया है। थर्टीन लीटर का आपको फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। और माइलेज के बारे में बात करें, 45 से 50 माइलेज आपको आसानी से दे देगी। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, राइडर के ऊपर डिपेंड करता है बाइक से माइलेज कैसे निकाली जाए। मीटर कंसोल के लेकर बात कर ले, इसमें जो मीटर कंसोल है आपको नेगेटिव डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। Speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge, साथ में tachometer, so all basic information आपको देखने को मिल जाती है, साथ में एबीएस लाइट भी। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें छोटा सा मीटर दिया है और सब राइडर का सबसे ज़्यादा ध्यान मीटर के ऊपर ही जाता है। सो मीटर इसका एम टेन फिफ्टीन के जैसा दिया जा सकता था यामाहा आर वन फाइव, क्योंकि वो भी सेम सेगमेंट है, थोड़ा फ़र्क है, लेकिन उसमें गियर इंडिकेटर के साथ काफ़ी चीज़ें अच्छी हैं। लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा मुझे डिसपॉइंट ही लगता है इसका मीटर कंसोल, वो भी इम्प्रूवमेंट करना चाहिए हमको जब भी वो करें। साथ में आपको जो इस बाइक में इंजन किल स्विच देखने को मिल जाता है, साथ में side stand cut off switch भी आपको देखने को मिल जाता है। और साथ में जो उसका साउंड मफलर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, वो भी मतलब जो उसकी साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है गाइस, नो डाउट। सस्पेंशन के बारे में बात करें, जो सस्पेंशन है टेलीस्कोप इसके फ्रंट के आपको फोक्स देखने को मिल जाती है, रियर के सेवन रियर के सेवन एडजस्टेबल मोनोक्रॉस आपको देखने को मिल जाते हैं। सो इसका आप एडजस्ट कर सकते हैं अपनी हाइट के हिसाब से। और ये बाइक है, मतलब आप इसको फाइव फीट की हाइट से अबव है तो आप इसको चला सकते हैं नो डाउट एडजस्ट करके। सो गाइस सीट कंफर्ट के बारे में बात करें, जो सीट कंफर्ट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है राइडर और पिलियन राइडर दोनों के लिए, और सिंगल सीट आपको देखने को मिल जाती है। सो इसमें आप कोई दिक्कत नहीं, आप फैमिली में आ, फैमिली में आप किसी भी को बिठा के इस बाइक को चला सकते हो, पीछे बिठा सकते हो नो डाउट, क्योंकि इसमें आपको सिंगल सीट प्रोवाइड की गई है और काफ़ी मतलब चौड़ी सीट देखने को मिल जाती है। सो कंफर्टेबल जो सीट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, नो डाउट सीट के मामले में बाइक अच्छी है।
हाइट के बारे में बात करें, बाइक हाइट आपको एक हज़ार अस्सी एम एम देखने को मिलती है। Seat height seven ninety M M देखने को मिल जाती है। Ground clearance one sixty five M M. साथ में इस बाइक का वेट है one thirty five K G. Light machine आपको देखने को मिल जाती है। सो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लाइट वेट आपको मशीन देखने को मिलती है। लाइट सेटअप के बारे में बात करें, हेडलैम्प इसकी एलईडी आप में आपको देखने को मिल जाती है। टेल लैम्प आपको बल्ब में देखने को मिल जाती है, साथ में इंडिकेटर भी बल्ब में देखने को मिल जाते हैं। सो मुझे यहीं पे अच्छी नहीं, नहीं लगती है बाइक, क्योंकि जो उसका हेडलैम्प वो बेटर हो सकता था। Apache R T R, Gixxer, K T M वैसे शेप इसकी हो सकती थी, लेकिन यामाहा ने मतलब शेप कुछ अलग सी बनाई है, मतलब अच्छा सा नहीं लगता। और साथ में इसमें जो टेल लैम्प वो भी आपको बल्ब में देखने को मिल जाती है। सो मुझे वहाँ भी कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, क्योंकि यामाहा पता नहीं क्यों इन चीज़ों में इम्प्रूवमेंट क्यों नहीं करता। सो इस चीज़ों में इनको इम्प्रूवमेंट करना चाहिए। टायर ब्रेक के बारे में बात करें, जो फ्रंट का टायर आपको हंड्रेड एट्टी देखने को मिल जाता है, रियर का वन फोर्टी सिक्सटी देखने को मिल जाता है। सो मुझे क्या सबको ये पर्सनली टायर से ही बाइक ज़्यादा पसंद आती है, क्योंकि इसमें वाइट टायर आपको देखने को मिल जाता है रियर का, और यहीं से इस बाइक का काफ़ी ज़्यादा हैवी मस्कुलर लुक देखने को मिलता है। ट्यूबलेस अलॉय व्हील आपको देखने को मिल जाती है, ट्यूबलेस टायर्स के साथ अलॉय व्हील आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके साथ में ड्यूअल डिस्क के साथ आती है, फ्रंट की डिस्क two eighty two M M देखने को मिल जाती है, रियर की टू ट्वेंटी एम एम आपको देखने को मिल जाती है। सो गाइस, जो ये यामाहा का जो रिफाइनमेंट है, स्मूथनेस है, उसके लिए बाइक जानी जाती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छे इंजन प्रोवाइड करती है यामाहा। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो इसमें इंप्रूवमेंट हो सकती थी, पावर भी थोड़ी इंप्रूवमेंट हो सकती थी। सो
सो गाइस ओवरऑल मैं आपको बता दूं ये बाइक आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। सो, इसके मुकाबले और भी कई बाइकें हैं जैसे Suzuki Gixxer, Hero Xtreme one sixty R, Apache R T R और साथ में बजाज पल्सर, वो भी इस सेगमेंट में बाइकें आती हैं। लेकिन फिर भी जो यामाहा एफ जेड है और साथ जापानी इंजन के लिए यामाहा की जो रिफाइनमेंट है वो जानी जाती है और साथ में इसकी परफॉर्मेंस है वो भी काफ़ी अच्छी है और साथ में लाइबिलिटी भी आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। हालांकि इसमें कुछ प्लस पॉइंट भी हैं बाइक में, लेकिन कुछ माइनस पॉइंट भी हैं। सो आने वाले कुछ दिनों में इस बाइक में जो वर्जन जब भी इसका अपडेट होगा तो ये चीज़ें जो मैंने बताई हैं वो चेंज हो तो बेटर हो सकता है। हालांकि इसमें आपको थ्री थाउजेंड की एक किट प्रोवाइड की जाती है कंपनी की तरफ से, जैसे उसमें ब्लूटूथ का ऑप्शन, साथ में आपने कहाँ पे पार्किंग की है बाइक वो भी आपको देखने को मिल जाता है। साथ में आप बाइक का जो लॉक है वो ऐप के ज़रिए कर सकते हैं। सो ओवरऑल जो बाइक वो अच्छी है, आप ले सकते हैं बाइक। सिटी और ट्रैवलिंग दोनों में ये बाइक अच्छी है। साथ में सिंगल सीट होने की वजह से आप फैमिली में इस बाइक का यूज कर सकते हैं। सो कुल मिला के बाइक आप ले सकते हैं अगर आपको जापानी इंजन चाहिए और साथ में वाइड सेक्शन टायर चाहिए और हैवी मस्कुलर मशीन चाहिए, सो आप ले सकते हैं। परफॉर्मेंस और पिकअप में आपको थोड़ा सा परफॉर्मेंस है जो इसकी पावर है वो थोड़ी सी कम है, सो उसमें आपको मैनेज करना पड़ेगा। सो कुल मिला के अच्छी बाइक है, सो आप ले सकते हैं। सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।